मुवी का स्टार जैक नामी बच्चे से होता है जिसका फादर एक पास्टर था जैक को स्टोरी सुनना काफी पसंद था लेकिन किंग की स्टोरी सुनना इसे ज़्यादा पसंद था ये किंग की खानी उस टाइम की है जब वो पूरे कंट्री पर राज करता था उसके दोर में पास्टर ने कुछ ऐसे बीच बनाए जो आम बीच नहीं थे ये जादोई बीच थे इनको बनाने का मतलब ये था वो इन बीच से हैवन में गोड से मिल सके इस बीच को जमीन में लगा दिया जिस से एक बहुत बड़ा द्रखल जमीन पर उगने लगा ये ट्री इतना लंबा था कि आस्मान को चू रहा था पास्टर समझ रहे थे कि इस ट्री का रास्ता हैवन की तरफ जा रहा है जब वो इस ट्री पर गई तो इन्हें पता चला कि अर्थ और हैवन के बीच एक और दुनिया है जो काफी खतरनाग है वहाँ इन्सानों से ज्यादा जाइंट रहते हैं जब जाइंट इन्हें आते हुए अपनी तरफ देख रहे थी इनको जमीन पर आने का रास्ता मिल गया और वो भी इनके पीछे जमीन पर आ गए जमीन पर आते ही जाइंट ने सब कुछ तबा़ कर दिया और इन्सानों को मार कर इन्हें खाना शुरू कर दिया ये सब देखकर किंग के साथियों ने एक जाइंट को मार दिया फिर पास्टर ने इस जाइंट का दिन लगालकर इस पर एक मैजिक किया और इसके दिल से एक ताज बना दिया जब किंग इस ताज को पहन कर जाइंट के सामने गया तो ये सारे जाइंट के सामने जुक गए इसी अपना किंग मानने लगे किंग इन सारे चायंट को ओर्डर देता है तुम लोग वापस अपने दुनिया में चले जाओ ये सारे चायंट वापस चले गए फिर किंग ने इस ट्री को कटवा दिया और इस ट्री के बीच को अपने पास रख लिया जब किंग की मौत हुई इसके साथ ही वो बीच और ताज को हमेशा के लिए दफना दिया गया ये स्टोरी जैक के अलावा प्रिंसीज को भी काफी पसंद थी क्योंके प्रिंसीज किंग की फैमली में से थी इसलिए वो इस स्टोरी के बारे में जानती थी इन मोवी में 10 साल बात दिखाया जाता है जहां जैक अब काफी बड़ा हो गया था और सिटी में अपना गोड़ा सेल करने के लिए जा रहा था जब वो सिटी में देखता है कि उसी किंग का ड्रामा चल रहा था जिसकी वो कहाने सुना करता था ये ड्रामा देखने के लिए अंदर चला जाता है वहां प्रिंसिस भी अपना बेस बदल कर आई हुई थी वही कुछ लोग प्रिंसिस को तंग करने लगते हैं जैक इसे बचाने के लिए आगे बढ़ता है तभी ये लोग नीचे जुब जाते हैं क्यूंकि पीछे से प्रिंसिस के लोग आ रहे थे ये लोग प्रिंसिस को अपने साथ ले जाते हैं लेक्स रोग को दिखाया जाता है जिसके साथ प्रिंसिस की शादी होने वाली थी पर प्रिंसिस रोग को पसंद नहीं करती रोग स्टडी रूम में देखता है कि वहां समान बिखरा पड़ा था इसे वहां वो ताज मिल जाता है जो काफी सालों पहले बनाया गया था लेकिन इसमें से एक चीज गाइब थी रोग अपने सोलजर को ओर्डर देता है कि सारे सीटी को बंद कर दो और उस पास्टर को तलाश करने की कोशश करो इदर जैक के पास एक आदमी आके कहता है मुझे तुम्हारे गोड़े को खरीदना है ये जैक को कुछ बीच देता है और उसे कहता है ये एक फादर को दे देना ये उसे इस फादर का नाम भी बताता है इसके बतले में वो तुमें पैसे देंगे जैक कहता है इन आम बीचों के बदले में मुझे क्यों कोई पैसे देगा ये बताने लगता है कि ये बीच कोई आम बीच नहीं है बलके जादूई बीच है ये बहुत पावरफुल है जो पूरी दुनिया को बदल सकते है जैक अब यहां से जाने लगता है लेकिन पकड़ा गया था नेक्स्ट कैसे भी करी कि ये अपने अंकल के पास आता है इसका अंकल इस पर गुसा होता है कि तुम कोड़े के बदले ये आम बीच ले आए हो अंकल हुसे से इन बीच को जमीन पर फैंक देता है जैक इन पीच को अकठा करता है लेकिन एक बीच नीचे गिर गया था जिसका जैक को पता नहीं चलता वहीं बारिश भी हो रही थी दूसी तरफ प्रिंसिस रोक से शादी नहीं करना जाती थी वो अपने गर से निकल आती है ये बारिश से बचने के लिए इस वुडन होस में आ जाती है यहां दोनों बैठे बाते कर रहे थे जबके दूसरी साइट पर इस पीच पर पादी लगने से वो ट्री बनने लगा था ये ट्री गर को तबाह कर देता है क्योंके बीच इस गर के नीचे गिर गया था जिसकी वज़ा से प्रिंसिस इस ट्री के साथ काफी उपर चली गई थी जैक से बचाने के काफी कोशिश करता है सुबा प्रिंसिस के फादर किंग आते हैं वो देखते हैं ये ट्री इतना लंबा था कि आसमान को छू रहा था जैक इन्हें सारी बात बता देता है अब गिंग उपर जाने का प्लैन करता है अब ये सारे इस ट्री पर चल रहे थे प्रिंसिस को बचाने के लिए रोक चान बूच कर रसी को तकार देता है इसकी वज़ा से कुछ सोलजर किर कर मर जाते है रोक वहां पहुँचकर जैक से कहता है कि मुझे पता है तुम्हारे पास वो जादूई बीच है ये जैक को चाकु दिखा कर इससे जबरदस्ती वो बीच ले लेता है जैक ने एक पीच अपने पास चुपके से रख लिया था अब ये अलगलग जगा पर प्रिंसिस को डूडने लगे थे वहीं पर जाइंट आ जाता है वो जैक के दोनों साथियों को पकड़ कर अपने साथ ले गया था जैक भी अब इसके पीछे जाता है वो प्रिंसिस को डूडना चाता था इसे लगता था कि जाइंट जहां जा रहा है वहीं इसने प्रिंसिस को रखा होगा दूसी तरफ रोग अपने साथियों के साथ था इन में से वो एक को नीचे पहंक देता है इतनी देर में वहां जाइंट आकर इसके सामने इसके साथियों को मार देता है ये रोग को मारने लगा था रोग उसी ताज को बाहर नकालता है जो जाएंट के दिल से बनाया गया था अब जिसके पात ये ताज था जाएंट उसका ओडर मानें गे फिर रोग ये ताज पहन कर उस जगा आ जाता है जहां काफी सारे जाइंट थे प्रिंसिस भी यही थी रोग जाइंट के हेड़ को अपने सामने जुकने को कहता है रोग इसके सर पर पाऊं राकर तख़त पर आ जाता है और इन्हें कहने लगता है कि आज के बाद मैं तुम्हारा किंग हूँ और अब हम जमीन पर जाएंगे सब को अपना गुलाम बना लेंगे दूसरे दरफ एक जाइंट प्रिंसिस और जैक के एक आदमी को मारने ही लगता है कि वहां पर जैक आ जाता है जैक एक बड़े सारे चाकू से इस पर हमला करके इसे मार देता है यह तीनों यहां से निकल कर बाहर आते हैं और ठीकेज रिया जमीन पर पहुंचने वाले थे वहां एक बहुत बड़ा जाइंट सोया हुआ था यह इस पर मक्यों का च्छता लाकर छोड़ देती है जिससे यह तरपने लगता है तरपते हुए यह नीचे गिर जाता है नीचे किंग अपने आदमियों को ओडर देता है कि इस ट्री को कार दो वरना जायन जमीन पर आने वाले हैं इनके आने से जमीन पर काफी तबाही होगी जैक का साथी तो एक फाइटर था यह इन दोनों से कहता है कि तुम लोग जमीन पर चले जाओ मैं रोग को यहां रोगना चाहता हूँ अम यह दोनों ट्री के जरीर नीचे आने लगते हैं किंग ट्री कटवा रहा था क्योंकि वो जानता था यह ट्री पूरी दुनिया के लिए खतरनाक थाबत हो सकता है इदर रोग सारे जाइंट के साथ जमीन पर आने की त्यारी कर रहा था लेकिन वहीं पर फाइटर और रोग के बीच में लड़ाई होती है फाइटर इसके मार देता है और रोग के सर से ताज जमीन पर गिड़ जाता है इदר या तीनों कैसे भी करके जमीन पर आ गई थे वही जाइंट केंग इस ताज को अपने हाथ में पहन लेता है और सारे जाइंट इसे अपना जाइंग मानने लगे थे अब ये जमीन पर नहीं जा सकते थे वहीं इने एक ठैली मिलती है इसके अंदर वो ही बीच थे अब किंग जाइंट इन पीजों को पानी के अंदर भैंक देता है अब ये बड़े बड़े ट्री बनने लगे थे ये ट्री को जमीन की तरफ कर देते है नेक्स किंग अपनी बेटी को देख कर खुश होता है किंग जाय का शुकरिया अदा करता है अब ये यहां से अपने गर की तरफ चा रहा था तो रास्ते में देखता है वही ड्री जमीन की तरफ आ रहे थे ये यहां से बाग कर किंग और प्रिंसिस को बताता है जाइंट जमीन पर आ गई हैं वहीं हर तरफ जाइंट फैल जाते हैं ये सब बागकार महल में आते हैं जाइंट भी इनके पीछे आ रहे थे इधर फाइडर अपने सॉल्जर को ओर्टर देता है कि इन पर तीर बरसाओ जिससे कुछ जाइंट पानी में गिर जाते हैं कुछ जाइंट महल पर हमला कर रहे थे जिससे महल की दिवार तूटने लगती है किंग समझ जाता है कि अब बचना मुश्किल है वो प्रिंसीस से कहता है तुम एक रूम में जाओ वहाँ एक सीक्रेट रास्ता है वो तुमें कहीं और ले जाएगा वहाँ एक फायर टॉर्च होगी इसे तुम जला देना जिससे सब को पता चल जाएगा कि हम मुश्किल में हैं अब जाइक और प्रिंसीस दोनों जाते हैं जब ये फायर टॉर्च की तरफ बढ़ने लगे थे तो वहाँ की जमीन फटने लगती है क्योंके वहाँ जाइट आकर इन दोनों पर हमला करने लगा था जाइट जाइट को मारने ही लगता है कि जाइट इसके मुँ में वो आखरी बीच डाल देता है अब ये ट्री इसके पेट में उगने लगा था जिससे इसकी बोड़ी फट जाती है और ये दोनों यहाँ से निकल गई थे थोड़ा आगे जाने पर जाइट के पास इस जाइट का हाथ आकर गिरता है जिस पर वो ही ताज था इदर किंग और जाइट आमने सामने थे वहीं सारे जाइट जुक जाते हैं किंग ये देकर हैरान था जब ये पीछे देखते हैं तो जैक ने वो ताज अपने सर पर पहना हुआ था ये सब जाइट को ओर्डर देता है कि तुम लोग अपनी दुनिया में वापस चड़े जाओ जब ये अपनी दुनिया में वापस चले जाते हैं तो इन्होंने सारे दुक्तों को कटवा दिया था और आखर में दिखाया जाता है प्रिंसीज और जैक की शादी हो जाती है इनके तो बच्चे थे जैकी ये स्टोरी अपने बच्चों को सुना रहा था और यूं मुवी केंट हो जाता है वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब सूर करें